सुश्मिता बेटा सुन मुझे नब बहुत जरूरी काम से जाना है बच्चों को जो वो मांगे उनकी मन पर संद चीज बना के खिलाना और देख लेना वो अपना होमवग कर ले भावी बिलकुल चिंता मत करना मैं हूना अब अपना काम करके आना खिनाया ओके बेटा मैंने दीदी को समझा दिया है वो आपका बहुत अच्छे से ध्यान दखेगी बाई मैं नहीं करवारी अपने आप कर लो चलो फटा फट कमरे में चलो फटा फट चलो फटा फट बिदी बूख लग रिया लागी बना दो मैं नहीं बना रही जो किचन में है वो खा लो बिदी ममा ने होमबक के लिए का था एक बार चेक कर लो मैं नहीं करवारी अपने अप कर लो बिदी बिदी तरह देखना है ये मेरे को तांग करने का जोरात नहीं है, जाओ यहां से इधर आवाचे अगर तुमने मामा पापा को बताया तो मेरे से बुरा कोई नहीं होगा अब हमें अकेली में छोड़के जाये करो क्या होगिया बिठ्या? मुझे आप नहीं छोड़के जाया करो ने कुछ बताओ तो सही हलो हलो येस जी मैं आपके बेटियों के स्कूल से उनका टीचर बोल रहा हूँ जी जी बताये जी मुझे आपको इनफर्म करना था कि आपकी बेटियों की परफॉर्मेंस गिरती जा रहे है और वो बहुत डरी डरी सी रहती है क्लास में क्या आपके घर में कोई प्रॉबलम चल रहा है क्या? नहीं नहीं कोई प्रॉबलम नहीं रमनीक कुछ गलत हो रहा है क्यों क्या हुआ? अभी बच्चों ने भी इतना डरे डरे बोला कि आप घर से मज आये करो और अभी स्कूल से टीचर का फोन आया वो कह रहे है कि बच्चों की पर्फॉर्मेंस गिरती जा रही है वो स्कूल में डरे हुए घूम रहे है मुझे तो समझ में नहीं आ रहा हो क्या रहे? अरे इतना गबराओ मत ऐसा करते हैं तुम सुश्मिदा से पूछो, मैं बच्चों से पूछता हूँ पता तो करी प्रॉब्लम है कहाँ पर ठीक है, ऐसे करते हैं देखे एक बात सुन जब मैं घर से जाती हूँ तो मेरे पीछे से बच्चों को कोई दिक्कत तो नहीं होती नहीं भावी, मेरे होते हुए कैसे दिक्कत हो सकती है वो तो मज़े से खेलते हैं मेरे साथ भावी अच्छा, चल तो अपना काम कर बेटे, एक बात बताओ जब हम घर से बाहर जाते हैं तो तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं होती पाप, वो न, वो वो पाप, वो न, जब करना ना चाहिए न पाप, वो, कोई दिक्कत नहीं होती, सब ठीक क्या का बचो ने? वो तो कह रहे, सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है सुश्मिता क्या कह रही है? वो भी कह रही है, सब ठीक है यह चल क्या रहा है इस घर में? सीसी टीवी कैमरा लगवाते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा ये क्या गान दाले तुम दोनों ने तो क्या हुआ दीदी हम केल रहे थे आप साथ कर दे ना क्या मैं साथ करूँ दूश में का क्या अब भी तू यही किएगी कि तूने मेरे बच्चों को थंग नहीं किया नहीं भावी नहीं वो देख मैंने तुझे अपनों की तरह रखा ताकि तू मेरे बच्चों को अपने इद बच्चों की तरह रखे माफ कर तो भावी प्लीज किस हक से मुझे माफ़ी मांग रही है मेरे सबसे बड़ी गफ थे कि मैंने तुछ पर विश्वास किया निकल जा मेरे घर से बच्चो मुझे नुँ ने माफ कर दो मेरे से नुद बत बड़ी गलती हो गए आपके मामे पापा को बोलो कि मेरे को काम से नहीं निकाले आपके जैसे मेरा भी छोटे-छोटे बच्चे है अच्छा आप चुप हो जो आप मत रो ममा ममा आप दीदी को काम से मत निकालो वो दर वेट के रो रही थी उनके भी हमारे जैसे छोटे-छोटे बच्चे है उन्होंने हमारे को प्रॉमिस करें वो आगी से हमारे को तंग नहीं करेंगी अच्छा? चलो आप खेलो मैं देखती हूँ नहीं रमीक, मेरा दिल नहीं मानता कि मैं उसको दुबारा इस घर में रखूँ बिजारी कहा जाएगी, वो उसके छोटे-छोटे बच्चे हैं क्या पता उसका मन सच में बदल गया हो? नए, मुझे नहीं लगता एक बार सोच के तो देखो देख बेटा, इस बारी मैंने अपने बच्चों की खातिर और तेरे बच्चों की खातिर तुझे माफ कर दिया मगर इसके बाद, अगर मुझे कोई शिकायत का मौका मिला, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा भावी आपकी बहुत-बहुत सुक्रिय आपको सिगात का मोगा नहीं दूँगी बेपी कुछ खाने है? नहीं दीजिङों जबी नुपीजा बहुत देर हो गए है, कुछ खा लेड़ा नहीं नहीं दूँगी पानी पीलो, नहीं दिजिङों दूँगी सुकर है मेरे बात पर आगे अब मैं बदला लेकर रहूंगी पहले तो मैं CCTV की केमरे की तार ही निकाल देती हूं अब लगेगा दार तो अब लगेगा दार तो अब लगेगा अगर किसी को बताया तो इससे भी बुरा हल करूँगी तुम्हारे माबाप की पस तुम्हारे लिए टाइम नहीं है वो पैसा कमाने में लगे हैं उनको पैसा जधा प्यारा है तुम्हारे माre मया ने मुझे ठपण मरा था ना अब मैं तुम्हें बताओंगी बच्चों, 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 अब जाओ देखो ना मैं देखकर आती है जाओ देखो ना मैं देखकर आती है बच्छो कैसा था देन बेटा बोलो ना क्या हुआ मुझे जवाब तो दो ना अरे बोलो ना बच्छा क्या हुआ बच्छे तो बिलकुल ही चुप है कुछ कही नहीं रहे अरे धग गए होंगे पुरा दिन खेल खेल के तुम सुपा बात कर ले ना रमनीक कुछ गड़बड है अरे तुम हर बात पर शक करते हो या कोई बात नहीं रिलाक्स मैंने बच्छो को कभी भी इतना चुप नहीं देखा मैं सुश्मिता से पूछती हूं सुश्मिता सुश्मिता बच्चे इतने चुप हैं आज कुछ हूआ था क्या घर में नहीं भाबी पूरी दिन तो मेरे साथ खेलते रहे पका ना हाँ जी अच्छ ठीक है तुझा हो गई के सली अब तो ठीक है तुमको नहीं रम्नीक मेरा दिल इस बात को मानने को त्यार नहीं है कुछ तो गड़बड़ है कुछ तो गड़बड़ है अरे तुम्हें इतना शक है तो CCTV कैमरा लगवाए तो है हमने चेक करो उसमें रम्नीक देखो इसमें तो कुछ नहीं आ रहा इसा कैसी हो सकता और ब्लांक यहां वाइर चेक करें कि booking लोगी हो वाइर नहीं आतर गई है बिलकुल नहीं आप देखो प्लीज क्या हुआ वायर तो बिल्कुल ठीक लगी हुए है आप रमनी कुछ तो गरबड है आप मेरा यकीन मानो मैंने बच्चों को इतना चुप कभी नहीं देखा मेरा तो दिल ही बैठा जा रहा है अब तो मुझे भी कुछ गरबड लग रही है सीजीडीवी कैमरे के अंदर ब्लैंक आ रहा है और उसकी तारे भी सब सही लगी हुई है अगर सच का पता लगाना है तो हमें एक प्लान बनाना पड़ेगा सुश्मिता हांजी आवी हम थोड़ा काम से जा रहे हैं दो तिन धंटे में आएंगे बच्चों का दिहान रखना जीडीवाव चिंता मत करो है चलो अधो चलो उठो बहुत हो गया रांग तो चलो किया हो चलो किया हो दिर गरी किया हो दिर को हुआ है कि रहा हुआ है प्मश्मेब मेत की भाईब देनेlläस । इंचा की सबस्क्तु हो की लिदर पेफर प्रियो यह क्यों हो रहा है भाद्वी और न बच्चे का हैं भाबी हो ना बच्चे का हैं भाबी हो ना उतर से आवाज आ रही है जरा देखो मेरी गल्ती मैं ने तुझे माफ म्याफ किया तो किसी माफी के लायक नहीं है निकल जाओ मेरे घर से मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि हमारे बच्चों के साथ ऐसा होगा रमीक इसमें गलती सिर्फ हमारी है हम अपने बच्चों को टाइम ही नहीं दे पाए अपने करियर के चक्कर में पैसा कमाने के चक्कर में हमने अपने बच्चों की सारी जिम्मेदारी उस मेट पर डाल रखी थी मगर अब मैंने फैसला कर लिया है अब मैं आफिस नहीं जाओंगी अब मैं अपना सारा वक्त अपने बच्चों को दूँगी आप जितना भी पैसा कमा रहे हो, हमारे लिए बहुत है, हम उसी में गुजारा कर लेंगे, मगर इस टाइम हमारा सारा वक्त हमारे बच्चों के लिए है भाबी, मैं आपकी साथ कुछ बात कर शक्ति हूँ मुझे तेरी कोई बात नहीं सुननी, निकल जा मेरे घड़ से मुझे तो लग रहा है मुझे तो पॉड़र लग रहा है findeध़ मंदा न मन? नमी कम गेंगे कम देखो ना कह ने? देखो ना करगे आप ले अब भगवान अब तो क्या करने आई इस घर में भावी में तो चली गई थी अज़े तुम बाहर क्या कर रही है घर के अंदर जाओ तुमको पता नहीं है बाहर एलाउड नहीं है ना कोई बस मिल रही है ना कोई मेट्रो मिल रही है ना कोई ओटो मिल रही है सब लोग बोल रहे हैं कि बाहर निकलना एलाउड नहीं है तो फिर में कहां जाओ भावी मेरा इससे कोई मतलाब नहीं है तु इस घर में नहीं रह सकती सब लोग बोल रहे हैं कि बाहर निकलना अलावड नहीं है तो फिर मैं कहां जाओं भवी मेरा इससे कोई मतलाब नहीं है तु इस घर में नहीं रह सकती एक सब्सक्राइब तुम में सब्सक्राइब अंदर आओ कि क्या कर रही हो तुम गॉर्मेंट ने लॉक डाउन अनाउंस कर दिया है किसी को घर से बाहर निकलना अलावड ही नहीं है वो कहां जाएगी वो सड़क पे भूकी प्यासी मर जाएगी रमीक मुझे कोई मतलब नहीं है मुझे वो लड़की इस घर में नहीं चाहिए तुम मे मुझे मेरे घर में नहीं चाहिए एक कोने में पढ़िये और मेरे बच्चों के पास जाने की सोचियो भी मत आपकी बहुत-बहुत सुक्रिया भाले चलो झाले बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत यह क्या हो रहा रमनीक? इसको बहुत भोक लगी थी मैंने सोचा थोड़े फल दे दूँ रमनीक आगे से आप मेरे से बिना पूछे इसको कुछ भी नहीं देंगे संदू ठीक भालंीक ucharist वालंीक रमनीक बेंगम पिला में पम गीख secondo रमनीक मेरा छा ज़न रेख आप मुझा, ममा, ममा हमें बट गुठ लगग है कच और दो अरे तुम कहा ज cray है तुमने अपनी हालत देखी है मैं बच्छों के लिए कुछ खाने को लाती हूं अरे नहीं तुम बैठो मैं देखता हूं मैं कुछ बनाता हूं अरे आप कैसे बनाओगे? अरे मैं कुछ ना कुछ देख लोगा ना, अपनी हालत देखो आओ बच्चो भाया, क्या दुन रहे हो? कुछ पच्चों के लिए खाना बनाना है मुझे मैं बना दू भाया बनाना है ठेक अरे वा, आपने तो बहुत अच्छा बनाया मैं तुम्हारे लिए भी कुछ खाने को लेकर आता हूं हां जी बेटा कुछ भावी के लिए भी बनाता हूं हां जी भी बना दिती हां कि अधै कि अधै कि कि पाला है यह आप ने आप नगे लिए छाएन। ऐसको मैंने का सा तुम्हारील कुछ खाना बनाने विरे चाहिए आपज यहांच के विद्ग हालता एव तुम मैंने अपको काये, मुझे हाथ पाई भी टो इस पर शुद्टेख हो भाइया भूक लग रहे हैं कुछ खाने को दे तो तेरे को तो पता है ये भावी कितना डाणती है देख भाई मेरे से उमीद मत कर जो बात करनी है भावी से कर दे भाईया लगता है गी सिधी उगले से नहीं निकलेगा उगली टेड़ी करने पड़ेगी ठामने करेप विप्रण ये करने कर किसी आद्धिये भी आद्धिया आद्धिये! अब खाने कर अद्ञा बंद्धिये! ESTूंद्धिये! आद्धिया बंद्धिया मैंने नमक तूर दाला था इतानी मेरी तबर्थ उस ताइम ठीक नहीं थी शायद जादा डल गया चलो कोई बात नहीं मैं कुछ और बना देती हूँ ये ना सुछमिता को दे देते हैं खाने के लिए लेकिन हमसे नहीं हमसे नहीं खाया जा रहा वह कैसे खाईगी अरे नहीं कुछ नहीं होता इंको उसको दे देते हैं आप रहने दो सुछमिता ट्रे लेकर आओ ये ये तुम ले जाओ तू खाले अर्ण नहीं होता बदेता किन एंग वे लेकिन लेकिन पंग वे रहन करने नहीं रामनीक क्या हुआ मुझे मैं बहुत दर्द हो रहा है आपना मुझे हॉस्पिटल ले चलो अरे हॉस्पिटल तुमको पता है बाहर लॉकडाउन चल रहा है गॉर्मेंट ने भी बोला है कि छोटी-छोटी बातों पर हो इंफेक्शन का डर रहता है मुझे बहुत दर्द हो रहा है मैं दवाई लेकर आता हूँ पापा पापा जल्दी चलो देखो दीज़को क्या हो गया क्या हो गया आप चलो बश्च चलो चलो अरे अरे महां पे सुष्मिता बेहोश पड़ी है अरे अरे महां पे सुष्मिता बेहोश पड़ी है पता नहीं क्या हो गया उसको मुझे को लग रहा है उसको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ेगा हमें अब भी तो आप कहा रहे थे कि लॉकडाउन है फॉस्पिटल नहीं जा सकते अरे लॉकडाउन है लेकिन एमर्जंसी में तो जा ही सकते हैं अरे नहीं नहीं रहने दो कोई जरूँ इतनी है उसके मुपे पानी की चित्ते मारो और जो घर में वो दवाई पढ़ी है वो दे दो अभी ठीक हो जाएगी अरे सुच में था तुम ठीक तो हो ना हाँ बयाँ मैं ठीक हो क्या ओ क्या था ऐसे बस चकर आ गया था भैया आँ आ उठो उठो पापा पापा हमें बहुत भूख लग रही है कोई बात नि बेटे तुमको पता है ना ममा की तबे ठीक नहीं है मैं सुशमिता दीदी को बोलता हूं गो अपापा हम उनसे बहुत डर लगता है हमें उनसे नहीं खाना आथी मैं यही बैठा हूं है आपके पास ही हूं हरे सुशमिता बेटा तुमको तर पता है ना भाबी की तभी है ठीक नहीं है बच्छों के लिए कोई फूरुट काट दो इनको भूक लगी है ठीक है बेया ह्येलो परिष्छे हेलो खालो खालो रमीःऊट सुनो आपने मेरे पॉस्ट में दो पैसे लिया है.. नई नाई मैंने तो नहीं लिये तहां पड़ा था दुमाहा परश बच्चो के कमरे में पड़ा था अरे तो वहां पर सुश्मित और बच्चे खेल रहे थे अच्छा चलो मैं देखते हूं पापा पापा हम बौर हो रहे हैं आप हमाई साथ गेम खेलो ना बेटा मुझे ना कुछ ऑफिस का काम है आप सुश्मित दीदी के साथ खेल लो नहीं नहीं पापा हमें उनसे बहुत डर लगता है अरे बेटा मैं यहीं पर हूं डरो मत सुश्मित आ जी बेटा जरा बच्चे ना बोर हो रहे हैं इनके साथ वो गेम खेल लो जरा जाओ बच्चे जाओ रमनीक रमनीक हाँ बताओ न सुनो आपने उसको दुबारा रख तो लिया है मगर मुझे नहीं उस पर बिलकुल भरोसा नहीं हो रहा मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मेरे पर्स में इस जो पैसे निकले है वो शाद उसी नहीं लिया होंगे अच्छा अगर ऐसी बात है ना तो ऐसा करते हैं आज उसका एक इम्तिहान लेकर देख लेते हैं अभी दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा सुनो आपने उसको दुबारा रख तो लिया है मगर मुझे नहीं उस पर बिलकुल भरोसा नहीं हो रहा अरे वो बच्छों को भी इतना प्यार कर रही है अब तुम देखो तो सही नई नई अच्छा अगर ऐसी बात है ना तो ऐसा करते हैं आज उसका एक इम्तिहान लेकर देख लेते हैं अभी दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा ठीक है मैं तुमको अपनी एक पैंट देता हूँ उसमें कुछ पैसे डाल देता हूँ तुम उसको बुलाओ और उसको बोलो इसको प्रेस करके लेया अभी पता चल जाएगा वो पैसे निकालती है या नहीं निकालती है ये ठीक रहेगा ये पकड़ो पैंड इस पे मैंने कुछ पैसे डाल दियी है और तुम उसको प्रेस कराकिद दे ठीक है ठीक है सुशमेता ये भाहया की जीन्सप्रेसकर दो सुशमेता हंग्यद आडएगर ये भाहया की जीन्स प्रेसकर दो झाल भावी, इसमें मैं कुछ पैसे थे अच्छा, ठीक है, तू जा रबनीक हाँ जी, उसने पैसे दिये मैंने कहा था ना, वो चोर नहीं है तुम बिना बात पर उस पर शक कर रही हो हो गई तसली, आप सही करें हाँ, कही करेंज़ क्या हुआ ममा दीदी ने हमें मारा मारा? सुश मेता तेरी इतनी हिमन्त कि तुन्हें बच्चों को मारा भावी मैंने कुछ नहीं कहा में मारा भी नहीं बच्चे कह रहे हो तुन्हें उसको मारा नहीं भावी नहीं मैंने कुछ नहीं किया तुछ बोलने अचा अचा एक सेकें तुम सुश्मिता जाओ अंदर जाओ बच्चो तुम अंदर चलो देखो मैं सब जानता हो कि सुश्मिता ने पहले क्या क्या किया है लेकिन कही न कहीं कुछ गरबढ़ है अब वो बदल चुकी है अगर मेरे बच्चे कह रहे हैं कि उनको मारा गया है तो वह बात फाइनल है और इस बारी मैं उसके ऐसी तैसी कर दूंगी हर बारी सुश्मिता गलत नहीं हो सकती मेरे पे भरोसा रखो मैं एक बारी बच्चों से बात करता हूँ ठीक है बच्चों मुझे सच सच बताओ वहाँ पर क्या हुआ था पापा वो हम गेम खेल रहे थे हमने दीदी को बोला था अब ये वाले गीटी इदर रख दो तो उन्होंने हमारे को एक एक थपर माग दिया हैं सच बोल रहा तुम जी बापा सुष्मिता सुष्मिता मुझे कुछ सच सच बताओ वहाँ कमेरे में क्या हुआ था भाया मैंने कुछ नहीं किया अचना खेल रहे थे इन दोनोंने रो पड़े और चले गई मुझे पताई ही नहीं क्या हुआ बिलकुछ सच बोल रही है तु हाँ जी भाया चलो बैठो तुमना दो दीदी आजाओ दीदी आजाओ ग्जाओ चनाया जीदी 8-4 मैं अचनाया अचनाया की अचनाया अचनाया ममा प्लियुश इनने अमको माँा माँा फिरसी सुष्वेटा छाल जी बड़ा तुमें जी खेल बच्छों कमा ला ले तुममें तो में साटने जड़ा चलो अंदर तुम भी अब मुझे सच सच बताओ दोनों कमरे में क्या हुआ था मैंने कहा सच बताओ क्या हुआ था मुझको सच सुनना है पापा वो हम खेल रहे थे दीदी ने हमारे को मारा मैं सच सुनना चाहता हूँ मैंने अपनी आँखों से सब कुछ देखा है वापे पापा दीदी ने हमारे को पहले बहुत तंग किया था इसलिए हम चाहते थे कि दीदी को भी डांट पिटे बिटा ये तुमने बहुत गलत की है सुरी पापा हम आगे से ऐसे बिलकुल नहीं करेंगे जाओ तुम याँ से देख लिया तुमने अपनी आँखों से मैंने तुमसे कहा था हर बार वो गलत नहीं होती अब वो बदल चुकी है अपने मन में उसके प्रती जितनी भी कड़वाहट है उसको निकाल दो अब मुझे यकीन हो गया है कि वो वाके ही बदल गई है मैं उसे माफी मांग लूँगी और अब उसे अपने परिवार का हिस्सा बना के रखूँगी पेटा, मुझे मुझे माफ करते पेटा मैंने तुझे इतना गलत समझा में को पूरा यकीन हो गया है कि तुपूरी तरह बदल चुकी है मैं तेरी सारी गलतियों को माफ करती हूँ और तुझे अपने घर का हिस्सा बनाती हूँ अब मैं अपने बच्चों में और तुझे में बिल्कुल कोई फरक नहीं करूँगी आपके बहुत-बहुत सुप्रिया भावी हेलो ये लोग पूरी तरह से मेरे जहांसे में आ गए है इनको मैं सिस्से में उतार लिया अब हमारे प्लान को अंजाम देने का वक्त आ गया है